हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका Divyajit Gk के इस यूट्यूब चैनल में। तो आज हम राजस्थान के चर्चित व्यक्तियों का भाग दो देखेंगे। तो पहले हैं मानसी जैन। इनका संबंध राजस्थान में उदयपुर से है और राजस्थान की सीए मानसी जैन ने अपने हुनर व काबिलियत के दम पर तकनीकी क्षेत्र में नवाचार करते हुए उदयपुर ही नहीं बल्कि पूरे देश का नाम रोशन किया है। मानसी ने राजकोट के सीए पलक बसा व आईआईटी रुड़की के स्मित परसानिया के साथ मिलकर एक ऐसा सॉफ्टवेयर बनाया है जो तीन महीने का ऑडिट मात्र तीस सेकंड में कर सकेगा। इस सॉफ्टवेयर का नाम है आई ऑडिट। इस सॉफ्टवेयर को दक्षिणी एशिया के टॉप टेन स्टार्टअप में शामिल किया गया है। यह सॉफ्टवेयर बैंकिंग क्षेत्र के साथ ई कॉमर्स व मल्टीनेशनल कंपनियों के लिए कारगर साबित होगा। इससे तकनीकी क्षेत्र में बढ़ावा मिलेगा और समय की बचत के साथ ऑडिट जैसे कार्यों में सुलभता होगी। प्रताप कृष्ण लोहरा, इन्हें राजस्थान का लोकायुक्त नियुक्त किया गया है। राजस्थान हाई कोर्ट के सेवानिवृत्त न्यायाधीश प्रताप कृष्ण लोहरा को प्रदेश का नया लोकायुक्त नियुक्त किया गया है तथा इस नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की गई। इनका कार्यकाल पाँच वर्ष का होगा। राज्य में यह पद यानी लोकायुक्त का पद वर्ष 1973 में लोकायुक्त एवं उपलोकायुक्त अधिनियम 1973 के बाद से प्रारंभ किया गया था। लोकायुक्त क्या होता है? ये भारत के राज्यों द्वारा गठित एक भ्रष्टाचार रोधी संस्था है, जो कि राज्य स्तर पर राज्य के निवासियों द्वारा की गई भ्रष्टाचार की शिकायतों के खिलाफ कार्यवाही करता है। जबकि लोकपाल की बात करें तो लोकपाल केंद्रीय स्तर पर भ्रष्टाचार के संबंध में नागरिकों की शिकायतों पर काम करता है। लोकायुक्त का अध्यक्ष राज्य के हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश या फिर हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज या कोई महत्वपूर्ण व्यक्ति हो सकता है। बीरेंद्र सिंह, झुंझुनू जिले के खुड़ानिया गांव के सैंतालीस वर्षीय बीरेंद्र सिंह शेखावत एक ऐसे मूर्तिकार हैं जिन्होंने अब तक लगभग 1500 से अधिक मूर्तियां बनाई हैं। इनमें सबसे अधिक मूर्तियां राजस्थान में और उसके बाद दिल्ली, उत्तर प्रदेश और हरियाणा के लिए बनाई हैं। राजस्थान में सबसे अधिक मूर्तियां झुंझुनू जिले के लिए 200 मूर्तियां बनाई हैं, क्योंकि यहाँ के लगभग 450 वीर सपूतों ने देशवासियों की रक्षा के लिए बलिदान दिया है। शहीदों की इस याद को चिरस्थायी बनाने के लिए उन्होंने शहीदों की पूरी बटालियन तैयार की है। मूर्तिकार बीरेंद्र कहते हैं कि जब वे शहीदों की मूर्ति तैयार करते हैं तब उन्हें लगता है कि वे किसी मंदिर में ऐसे शहीदों की पूजा कर रहे हैं जिन्होंने अपनी शहादत देकर देश और प्रदेश का गौरव बढ़ाया है।
प्रदेश के पूर्ववर्ती बीजेपी सरकार में सैनिक कल्याण बोर्ड के अध्यक्ष और सैनिक कल्याण सलाहकार समिति के अध्यक्ष प्रेम सिंह बाजौर इन प्रतिमाओं को अपने खर्चे पर बनवा रहे हैं। बाजौर ने प्रदेश के 29 जिलों की यात्रा करके तेरह शहीदों के घरों में पहुंचकर शहीदों की फोटो जुटाई, जिससे उनकी मूर्ति बनाई जा सके। इस पर करीब 25 करोड़ खर्च हो रहे हैं। इसके बाद राजस्थान देश का एक ऐसा अकेला राज्य बन जाएगा जहां पे तमाम शहीदों की प्रतिमाएं स्थापित होंगी। हर्ष पीपलिया, ये गुजरात से हैं और बाल सत्र में राजस्थान के मुख्यमंत्री की भूमिका में थे। पंडित जवाहरलाल नेहरू की जयंती यानी 14 नवंबर को चिल्ड्रंस डे पर राजस्थान विधानसभा में बाल सत्र का आयोजन किया गया था, जिसमें देश प्रदेश से 200 बच्चे विधायक और मंत्रियों की भूमिका में नजर आए। बाल सत्र का उद्घाटन लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने किया। उनके साथ राजस्थान विधानसभा के अध्यक्ष डॉक्टर सीपी जोशी ने इस सत्र की शुरुआत की। सीपी जोशी ने कहा कि हमें बच्चों के मन की बात सुनकर उनके हिसाब से नीतियां बनाने पर सोचना होगा, इसलिए पहली बार बाल सत्र का आयोजन हुआ और इस बाल सत्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले बालक बालिका थे जाह्नवी शर्मा, विधानसभा अध्यक्ष की भूमिका में थी, वैभवी गोयल नेता प्रतिपक्ष की भूमिका में थे। Parag Agrawal, social media company Twitter के नए सीईओ के रूप में पराग अग्रवाल को नियुक्त किया गया है। इनको ट्विटर के सीईओ जैक डॉर्सी के इस्तीफा देने के बाद नियुक्त किया गया है। इनकी उच्च शिक्षा आईआईटी मुंबई और स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से कंप्यूटर साइंस में हुई है। Doctor Narendra Bhandari, doctor Narendra Bhandari ISRO के वैज्ञानिक हैं और ये जोधपुर के रहने वाले हैं। जोधपुर के वैज्ञानिक डॉक्टर नरेंद्र भंडारी नासा के उस तल का हिस्सा बने हैं जो 4.5 बिलियन साल पुराने एक एस्टेरॉयड पर शोध करेगा। नासा के एक स्पेसक्राफ्ट ओसिरिस रेक्स का एक एस्टेरॉयड बेनू से संपर्क हो गया था, तो ओसिरिस रेक्स के द्वारा भेजे गए आंकड़ों का डॉक्टर नरेंद्र भंडारी और उनका दल अध्ययन करेंगे। तो नासा ने यह मिशन टच एंड गो प्रक्रिया के आधार पर पूरा किया है, मतलब कि इस स्पेसक्राफ्ट की 11 फुट भुजा ने मंगल और बृहस्पति के मध्य चक्कर लगा रहे एस्टेरॉयड को 5 से 10 सेकंड के लिए टच किया और बेनू की धूल, मिट्टी और चट्टानों के नमूने लिए। यह स्पेसक्राफ्ट 2023 में पृथ्वी पर आएगा और यह टीम नमूनों के आधार पर वहां के वातावरण और बेनू के निर्माण के कारणों का पता लगाएगी, जो अंतरिक्ष के नए रहस्य खोल सकता है। नासा के अनुसार बेनू का निर्माण 4.5 बिलियन साल पूर्व हुआ था और वह समय था जब पृथ्वी के सोलर सिस्टम का भी निर्माण हुआ था, इसलिए बेनू को टाइम कैप्सूल माना जाता है, जिसकी मिट्टी और अन्य नमूनों से पृथ्वी के भी कई रहस्य सामने आ सकते हैं।
एस्टेरॉयड क्या होता है? एस्टेरॉयड यानी क्षुद्र ग्रह एक स्पेस रॉक होती है और ये सोलर सिस्टम में मौजूद एक स्मॉलर ऑब्जेक्ट होती है जो सूरज के चारों तरफ घूमती रहती है और इसे एक छोटे प्लेनेट के रूप में भी हम समझ सकते हैं। इनकी साइज की बात करें तो कुछ एस्टेरॉयड छोटे पत्थर जितनी साइज के होते हैं तो कई एस्टेरॉयड बहुत विशाल भी होते हैं, जैसे 600 मील तक फैले हुए। और इनकी शेप प्लैनेट की तरह गोल नहीं होती बल्कि इर्रेगुलर होती है। हमारे सोलर सिस्टम में बहुत सारे एस्टेरॉयड मौजूद हैं जिनमें से ज़्यादातर एस्टेरॉयड मेन एस्टेरॉयड बेल्ट में पाए जाते हैं। मेन एस्टेरॉयड बेल्ट मार्स और जुपिटर के ऑर्बिट के बीच स्थित एक क्षेत्र है। इस रीज़न के अलावा भी कई जगह पर एस्टेरॉयड मौजूद रहते हैं, जैसे कई प्लैनेट्स के ऑर्बिट पथ पर, यानी एस्टेरॉयड और प्लैनेट दोनों एक ही रास्ते पर चलते हुए सूरज के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। हमारी अर्थ के पास भी ऐसे एस्टेरॉयड मौजूद हैं। एस्टेरॉयड्स की फॉर्मेशन भी उसी समय हुई है जब सोलर सिस्टम के बाकी ऑब्जेक्ट्स की फॉर्मेशन हुई है, इसलिए एस्टेरॉयड से साइंटिस्ट को सन और प्लैनेट्स की हिस्ट्री के बारे में भी पता लगाया जा सकता है। वंशिका शर्मा, ये झुंझुनू जिले की चिड़ावा की रहने वाली वंशिका शर्मा कोटा में कोचिंग कर रही हैं। नौवीं कक्षा की यह छात्रा महज दो के पहाड़े से लेकर अरबों खरबों के पहाड़े सैकड़ों में न केवल लिख लेती है बल्कि बोल भी देती है। एक छोटी सी उम्र में वंशिका के नाम golden book of world record, India book of world record और वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड में कई रिकॉर्ड दर्ज हो चुके हैं। वंशिका का यह हुनर दिमाग में ही नहीं बल्कि हाथों में भी गजब का है। वह दोनों हाथों से लिख भी देती है, जो भी एक रिकॉर्ड है। इतना ही नहीं, वंशिका अरबों खरबों के पहाड़े लिखने के साथ साथ उल्टा सीधा दोनों प्रकार से बोल सकती है। 14 अप्रैल 2018 को 10 अरब से ऊपर की टेबल मात्र उनतालीस सेकंड में लिखी और golden book of world record में दर्ज कराई। 19 जून 2018 को 280 अंकों वाली टेबल 18 मिनट 4 सेकंड में लिखी और इसे golden book of world record में दर्ज कराया। 8 मार्च 2019 को दोनों हाथों से अलग अलग 33 अंक की टेबल एक मिनट से कम समय में एक हाथ से लिखी और record world book of record में दर्ज कराया। 20 जून 2019 को एक साथ एक ही दिन में बनाया पहला रिकॉर्ड 10 खरब से ऊपर की टेबल मात्र 46 सेकंड में लिखी और इसी दिन पांचवा रिकॉर्ड दोनों हाथ से एक ही समय में अलग अलग तीन तीन अंकों की संख्या का पहाड़ा 36 सेकंड में लिखा। स्वाति राठौड़। स्वाति राठौड़ नागौर जिले के प्रेमपुरा गांव की रहने वाली हैं तथा भारतीय वायुसेना में अपनी सेवाएं दे रही हैं। इन्होंने बहत्तरवें गणतंत्र दिवस 2021 में राजपथ पर होने वाले फ्लाई पास्ट का नेतृत्व किया था, यानी लीडर थी। फ्लाई पास्ट यानी विमान परेड जो कि हवाई जहाज़ों के द्वारा दी गई सलामी होती है, उनका नेतृत्व करने वाली वे प्रथम महिला पायलट हैं।
फ्लाई पास्ट के दौरान स्वाति के नेतृत्व में हवाई जहाज का एक फॉर्मेशन दिल्ली में राजपथ के ऊपर से गुजरा। इस दौरान पुष्प वर्षा कर रहा था। वायुसेना की झांकी में हल्के लड़ाकू विमान, हेलीकॉप्टर और सुखोई थर्टी शामिल थे। बता दें कि राजस्थान की बेटियाँ वायुसेना के विभिन्न पदों पर सेवाएँ दे रही हैं। स्वाति से पहले भी राजस्थान के सीकर जिले के हरदास का वास की बेटी फ्लाइट लेफ्टिनेंट स्नेहा शेखावत तिरसठवें गणतंत्र दिवस समारोह में वायुसेना की परेड का नेतृत्व कर चुकी है और ऐसा करने वाली शेखावत वायुसेना की पहली महिला अफसर बनी थी। इसके अलावा देश की पहली महिला फाइटर पायलट मोहना सिंह भी राजस्थान की रहने वाली है और इनका गाँव झुंझुनू जिले में है। किरण सोनी गुप्ता, ये उन्नीस सौ पिचासी बैच की राजस्थान कैडर की वरिष्ठ आईएएस अधिकारी हैं। इन्हें पश्चिमी सांस्कृतिक कला केंद्र का निदेशक बनाया गया है और इससे पहले ये जवाहर कला केंद्र के महानिदेशक भी रह चुकी हैं। इन्होंने राजस्थान और केंद्र सरकार ने कई महत्वपूर्ण प्रशासनिक पदों पर कार्य किया है। इसके साथ ही वे कला के क्षेत्र में भी सदैव सक्रिय रही हैं। वे खुद एक स्थापित एवं प्रतिष्ठित लेखिका, चित्रकार, छायाकार और मूर्तिकार हैं। पश्चिमी क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र का मुख्यालय बागौर की हवेली उदयपुर में स्थित है और भारत सरकार के मानव संसाधन मंत्रालय के संस्कृति विभाग के अंतर्गत एक महत्वाकांक्षी परियोजना के अंतर्गत उन्नीस सौ पिचासी छियासी में सात क्षेत्रीय सांस्कृतिक केंद्र स्थापित किए गए थे, जिनमें से एक ये भी था पश्चिमी क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र जो कि उदयपुर में है। और ये एक रजिस्टर्ड सोसाइटी है जिसका संचालन परिषद के स्थायी अध्यक्ष राजस्थान के राज राज्यपाल जो कि वर्तमान में कलराज मिश्र हैं उनके द्वारा किया जाता है। और दैनिक कार्य भारतीय प्रशासनिक सेवा के एक वरिष्ठ सदस्य निर्देशक द्वारा संचालित किया जाता है जो कि है किरण सोनी गुप्ता। अनुराधा अरोड़ा, इनका संबंध जोधपुर से है। राजस्थान के जोधपुर की रहने वाली अनुराधा कॉफ़ी के झाग पर कलरफुल पेंटिंग बनाने में माहिर हैं। कॉफ़ी मग में सत्रह खूबसूरत आर्ट करने के लिए अनुराधा का नाम इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड तथा एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में शामिल किया गया है और उन्हें प्रमाण पत्र तथा मेडल भी जारी किया गया है। तो बस ये थी आज की video. अगर आपको ये video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना।